देवेंद्र, scholarship से जुड़ा हुआ ये अपने आप में बहुत बड़ा घोटाला है, समझा जा सकता है कि कितने लोग इसमें शामिल रहे होंगे।
और इसमें तीन चीज़ें हैं। पहली बात तो ये कि सरकार के पैसे का दुरुपयोग, यानी कि जो टैक्स पेयर का पैसा है उसका दुरुपयोग, दूसरी चीज़ की फर्जीवाड़ा, और तीसरी चीज़ जो कि ज़्यादा अहम है कि सुरक्षा के साथ खिलवाड़। सुरक्षा के साथ खिलवाड़ इस लिहाज से समझिए कि जिन लोगों के अकाउंट बनाए गए वो अकाउंट अगर एग्जिस्ट ही नहीं कर रहे और उस अकाउंट में पैसे जा रहे हैं सरकारी पैसे, तो फिर उस अकाउंट का सहारा लेकर देश विरोधी ताकतें कितना कुछ कर सकती हैं और इससे समझा जा सकता है कि ये सुरक्षा के लिहाज से ये कितना बड़ा खतरा है। 2016 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक इंस्ट्रक्शन दिया था कि अल्पसंख्यक मंत्रालय जो scholarship देता है, 2007-8 से उस scholarship की शुरुआत हुई थी और वो scholarship सिर्फ और सिर्फ केंद्रीय मदद मिलती है, उसमें राज्यों का हिस्सा नहीं होता है। राज्य वेरिफिकेशन करते हैं, सारा काम करते हैं, लेकिन जो पैसा दिया जाता है वो केंद्र सरकार का पैसा दिया जाता है। 2016 में जब इसका डिजिटाइजेशन का काम शुरू हुआ तो फिर जिस प्लेटफॉर्म पर रजिस्ट्रेशन कराना था वहां से बहुत रेड फ्लैग आने शुरू हुए। रेड फ्लैग मतलब ये कि उसमें ये संकेत आना शुरू हो गया कि यहाँ तो बहुत ज़्यादा विसंगतियां हैं। विसंगतियां कैसे? जैसे एक ही मोबाइल नंबर पे अगर 20, 30, 40 बच्चे अगर रजिस्टर्ड हैं और उनके पैसे जा रहे हैं, वहाँ पर विसंगति। एक ही माँ बाप के 22 बच्चे और वो एक ही समय में दो अलग-अलग क्लास में रजिस्टर्ड दिखाए जा रहे हैं और दोनों के नाम पे scholarship के पैसे भी लिए जा रहे हैं। जो गर्ल्स हॉस्टल है उस गर्ल्स हॉस्टल में, अ, मेल स्टूडेंट के नाम पर scholarship के पैसे उठाए जा रहे हैं। जिस क्लास एक, अ, संस्थान ऐसा था जिसमें क्लास एट से ले, एक से लेके क्लास एट तक scholarship के पैसे उठाए गए, जबकि जब ग्राउंड रिपोर्ट लिया गया तो पता चला कि उस संस्थान में क्लास एक से क्लास एट यानी क्लास फर्स्ट से क्लास एट तक की पढ़ाई नहीं होती, बावजूद इसके उसमें छात्रों को दिखाया गया, उससे scholarship के पैसे लिए गए। एक इंस्टीट्यूशन में जो पैसे ले रहा था उसमें बाद में जब तहकीकात की गई तो पता चला कि वो एक साइबर कैफे है और वो इंस्टीट्यूशन चलाने के नाम पर इस प्रकार से scholarship के पैसे ले रहा था। जिन संस्थानों, उसके बाद गंभीरता से इसकी जब जांच कराई गई सैंपल के तौर पे तकरीबन साढ़े पंद्रह सौ संस्थानों का चयन किया गया अलग-अलग राज्यों में, वो असम भी है, झारखंड है, बिहार है, बंगाल है, इस तरह से अलग-अलग राज्यों का चयन किया गया, पंजाब भी है। उनमें से तिरपन फीसदी फर्जी पाए गए हैं। यानी कि अंदाजा लगाइए कि जो कुल संस्थान हैं लगभग पौने दो लाख करोड़, अगर उनमें भी 50% का ही रेशियो बरकरार रहता है तो जो अभी तक बाईस हज़ार करोड़ रुपए 2007 से लेकर अब तक बाईस हज़ार करोड़ रुपए की धनराशि दी गई है, उसमें कितना बड़ा हिस्सा लूट के लिए चला गया होगा। इसी बात को ध्यान में रखते हुए जिन अब तक संस्थानों ने जो तिरपन फीसदी जो संस्थान है जिनकी जांच अभी की गई है उसके लिए CBI जांच की सिफारिश की गई है इसी महीने की 10 तारीख को।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।